जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, नवरात्रि के बहुत ही पावन और शुभ दिन चल रहे हैं। इन दिनों में माता रानी का नित्य पूजन अवश्य करना चाहिए। साथ ही माता रानी को एक वस्तु का भोग लगाकर अगर उसका प्रसाद ग्रहण किया जाए तो निश्चित ही आपकी झोली खुशियों से अवश्य ही भरती है। जो भी आपकी मनोकामना है वो अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, जिन भी दंपतियों को संतान सुख की प्राप्ति नहीं हो पा रही है तो नवरात्रि के दिनों में इस उपाय को अवश्य करें। दोस्तों, इस बार नवरात्रि पर बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग बनने जा रहा है। सभी राशियों के लिए ये नवरात्रि बहुत ही श्रेष्ठ रहने वाले हैं, परंतु 9 राशियां ऐसी हैं जिन पर माता रानी की विशेष कृपा होने जा रही है और ये राशि वाले नित्य प्रति माता रानी को इस वस्तु का भोग अवश्य लगाएं। देखना आपकी झोली अवश्य ही भरेगी, आपको संतान सुख की प्राप्ति अवश्य ही होगी। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें, बगल में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, नवरात्रि के दिनों में माता रानी का पूजन अवश्य करें। माता रानी को नित्य प्रति एक लाल गुलाब का फूल या पीला फूल अवश्य ही अर्पित करें। साथ ही माता रानी के सामने उनके मंत्रों का जाप अवश्य करें। अगर आप संतान की इच्छा रखते हैं तो संतान गोपाल मंत्र का भी आप जाप कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, अगर आपकी कोई विशेष मनोकामना है, संतान की, नौकरी की, विवाह की, तो आप माता रानी के सामने संकल्प अवश्य करें। वैसे तो आपको देखिए नवरात्रि के 9 दिनों में ही मतलब ये उपाय करने चाहिए, लेकिन आप जितने दिन भी इस उपाय को कर सकते हैं करें और माता रानी के सामने अर्जी अवश्य लगाएं, संकल्प अवश्य करें कि आप इस उपाय को किस मनोकामना के लिए कर रहे हैं और माता रानी से प्रार्थना करें कि हे माता रानी हमारी मनोकामना पूरी करें। दोस्तों, नित्य प्रति माता रानी का पूजन करें, उन्हें लाल या पीला पुष्प अवश्य ही चढ़ाएं और साथ ही माता रानी को आपको एक पान का भोग अवश्य लगाना चाहिए। मीठे पान का भोग लगा सकते हैं और नित्य प्रति केले का भोग अवश्य लगाएं। अगर आप किसी दिन जैसे पान का भोग नहीं लगा पाते हैं तो एक पान के पत्ते पर 2 लौंग, इलायची, बतासे का भोग आपको माता रानी को अवश्य लगाना चाहिए। साथ ही आपको नित्य प्रति केले का भोग भी अवश्य ही लगाना चाहिए, क्योंकि केला दैविक फल माना जाता है और सभी देवी देवताओं को सबसे अधिक प्रिय माना जाता है। दोस्तों, अपनी पूजा करने के बाद आपको उस प्रसाद में से थोड़ा सा प्रसाद किसी भी कन्या को, जैसे आपने केले का भोग लगाया है तो एक केला आप किसी कन्या को खिला दें या फिर गौ माता को खिला दें और उसके बाद दूसरा जो केला है पति पत्नी ग्रहण कर सकते हैं या पत्नी स्वयं भी ग्रहण कर सकती है। आप नित्य प्रति किसी भी वस्तु का भोग लगा सकते हैं, पंचमेवा का भोग लगा सकते हैं, व्रत वाले खीर का लगा सकते हैं।
दोस्तों, आप किसी भी वस्तु का भोग लगाएं, लेकिन साथ में फल यानी केले का भोग आपको अवश्य ही लगाना है। उसमें से एक केला आप किसी भी कन्या या गौ माता को दे दें, उसके बाद स्वयं प्रसाद ग्रहण करें। देखना आपकी जो मनोकामना है वो बहुत ही शीघ्र पूरी होगी। साथ ही दोस्तों, जिस भी मनोकामना के लिए आप उपाय कर रहे हैं उसके लिए माता रानी के सामने प्रार्थना अवश्य करें। साथ ही दोस्तों, अगर आप गुरुवार के दिन मतलब व्रत करते हैं या पूजा करते हैं केले की, तो उस दिन आपको केला ग्रहण नहीं करना है। उस दिन आप किसी भी पीली वस्तु यानी दूध से बनी हुई या व्रत की बनी हुई कोई भी पीली वस्तु का भोग लगाकर अवश्य ही ग्रहण कर ले। देखना आपकी जो मनोकामना है इन 9 दिनों में ही पूरी होगी। दोस्तों, सच्चे मन से माता रानी से प्रार्थना की जाए तो निश्चित ही माता रानी अपने बच्चों की मनोकामना पूरी करती हैं। और इस बार नवरात्रि में बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग बना हुआ है। इन 9 राशियों के लिए ग्रहों का गोचर बहुत ही श्रेष्ठ रहने वाला है। इन भाग्यशाली राशियों में सबसे पहली जो राशि है मेष, मिथुन, वृषभ, सिंह, कन्या, तुला, धनु, मकर और कुंभ। ये 9 भाग्यशाली राशियां ऐसी हैं जिन पर माता रानी की विशेष कृपा होने जा रही है। नित्य प्रति माता रानी का पूजन अवश्य करें, माता रानी को भोग अवश्य लगाएं और गौ सेवा अवश्य करें, तो देखना आपकी इच्छा अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को जय माता दी।